Hello future engineers, IITian या फिर बोलें तो सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स। IIT में Computer_Science का आज के डेट में इतना डिमांड है कि बच्चे को अगर पूछा जाए 100 में से 99 बच्चे को तो बोलेंगे Computer_Science चाहिए। फिर अगर जो सौवां बच्चा ढूंढा जाए तो तुम्हें क्या चाहिए, वो भी बोलेगा Computer_Science चाहिए। सेकंड ऑप्शन क्या है बेटा IIT में? सर वो भी Computer_Science. अगर IIT में Computer_Science नहीं मिलता तो क्या लोगे? सर एनआईटी में Computer_Science. अगर एनआईटी में भी Computer_Science ना मिले तो तब वो सोच के कुछ आपको बता सकते हैं, वो भी नियर बाई ब्रांचेस। इतना बड़ा क्रेज़ है, और क्रेज़ हो भी क्यों ना, क्योंकि Computer_Science का प्लेसमेंट लगातार 100% रह रहा है। Even in this Covid period it is 100%। तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे, मैं आपका Mishra Sir, हम लोग डिस्कस करेंगे कि Computer_Science IIT के अंदर लेने के लिए आपकी ऑल इंडिया रैंकिंग कितनी होनी चाहिए, IIT Bombay में कितनी होनी चाहिए, IIT Delhi में कितनी होनी चाहिए, IIT Kanpur में, IIT Chennai, Madras, IIT Kharagpur, IIT BHU, सारी आईआईटीज़ में कितनी होनी चाहिए। ये कंप्लीट एनालिसिस मैं दे रहा हूँ 2020 का के बेस पे, 19 के बेस पे, 18, 17, 16 के बेस पे भी है, बट इस वीडियो में बड़ा हो जाएगा, कवर नहीं किया। उसको मैं अपने टेलीग्राम चैनल जिसका नाम Mishra Sir करके है उस पर आप ढूंढिएगा, उसको सब्सक्राइब करिए। मैं उसका लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल रखा हूँ। आप लोग उस टेलीग्राम चैनल पे जाइए और वहाँ पे सिमिलर पीडी, इसको पीडीएफ या जेपीजी के फॉर्म में मैं वहाँ अवेलेबल करा दूँगा। तो वहाँ से आप पिछले 5 सालों का जेईई में Computer_Science आए के लेने के लिए आपकी कितनी ऑल इंडिया रैंकिंग होनी चाहिए, कैटेगरी वाइज भी, general, girls quota, OBC, SC, ST, ये सारी डिटेल। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले जो मोस्ट डिमांडिंग कॉलेज है पूरे इंडिया के सारे 12th class के बच्चों की जो IIT की तैयारी करते हैं वो है IIT Bombay आज की डेट का। IIT Bombay में 2020 में जनरल कैटेगरी में 66 वाज the cut off, मतलब इसके ऊपर वाले बच्चों को जनरल में Computer_Science नहीं मिला था। 19 में it was 37 only, ये जनरल की बात कर रहा हूँ। अगर हम फीमेल की बात करें गर्ल्स कोटे में तो 248 कट ऑफ था 2020 में, 2019 में it was 122। Economical backward class weaker section जो ईडब्ल्यूएस बोला जाता है उसका कट ऑफ था 2020 में 18, 19 में it was 6 and 2020 girls के लिए it was 167 and for female 2019 में it was 26। तो 2020 थोड़ा रिलीफ देने वाला था। ओबीसी में it was 44, 2020, 2019 में 63, गर्ल्स में 338, 313, 19 में और बात करते हैं SC category. SC category all India ranking 29 होनी चाहिए Computer_Science बॉम्बे में लेने के लिए, 21 19 में था। एसटी में 13 ऑल इंडिया, 22 की 20 की बात कर रहा हूँ सबसे पहले, 15 2019 में। गर्ल्स थोड़ा ज़रूर रिलैक्स हैं, आप देख सकते हो स्क्रीन पे 107 एससी का था, 2020 में एसटी का 727 था और 19 थोड़ा सा टफ था। और गर्ल एससी में 105, एसटी थोड़ा इजी था, it was 77। तो IIT Bombay जो आज को आज हम लोग देखते हैं कि नंबर वन पे है, उसमें तो ये सिनेरियो रहा। अब आ जाते हैं दूसरे नंबर पे IIT Delhi में। IIT Delhi में सबसे पहले मैं 2020 की बात कर रहा हूँ। जनरल 105 पे क्लोज हो गया, फीमेल का 521, काफ़ी राहत है लड़कियों को अगर तैयारी करती हों सीरियसली। इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन में जनरल में 32 2020 में, और ट्वेंटी ट्वेंटी में गर्ल्स 103, ओबीसी है 83 और गर्ल्स का 438, एससी है 41, गर्ल्स का 122, एसटी है 25, गर्ल्स का 32। और 2019 में आपके सामने ये रैंकिंग दी हुई है। तो बॉम्बे के बाद अगर हम देखें तो दिल्ली का नंबर आता है आ, इस रैंकिंग में। और भी देखेंगे कि और भी किसी का क्या रैंकिंग नंबर आता है, क्या उसके आसपास है, क्या चेन्नई बीट कर रहा है या कानपुर उसको बीट कर रहा है या बीएचयू कर रहा है या रुड़की कर रहा है। तो ये आपको अभी मैं बताऊंगा सारी IITs का। तीसरे नंबर पे मैं डिस्कस कर रहा हूँ IIT Kanpur को। IIT Kanpur में जो 2020 की बात सबसे पहले करूंगा, जनरल कैटेगरी में 239 was the cut off, girls 809 यानी 809 रैंक भी लड़कियों की है, तो उनको आराम से Computer_Science मिल जा रहा है IIT Kanpur के अंदर। इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन 46 और 269, 263, ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर 152 और 677, एससी 91, 289, एसटी 43, 63, बाकी 19 का आपके सामने है, आप देख सकते हो। तो Computer_Science कानपुर में लेना एज पर दिल्ली और बॉम्बे इजी है। अब आ जाते हैं IIT मद्रास। तो मद्रास मुझे लग रहा है थर्ड नंबर पे है, क्योंकि कानपुर से भी टफ मेरिट यहाँ पे गई है। यहाँ पे जनरल क्लोजिंग हो गया 158 और गर्ल्स में 576, economical weaker section 37, girls 164, OBC 92, girls 402, SC 54, girls 181, ST 23 girl और गर्ल्स में भी 23। इसका एक रीज़न और हो सकता है। बेसिकली कई बार IITs का जो ट्रेडिशन देखा गया है, बच्चों का सिलेक्शन तो जो एक बच्चा कानपुर एरिया का है, यूपी एरिया का है, उसको अगर IIT Delhi भी मिल रहा हो और कानपुर भी मिल रहा हो तो कोशिश करता कानपुर में रुक जाए। सिमिलरली साउथ में हैदराबाद से काफ़ी अच्छा कलेक्-, सिलेक्शन होता है आईआईटीज़ में, साउथ में बच्चे अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, तो उसका भी एक रीज़न है कि IIT Bombay और दिल्ली के बाद वो कानपुर को चूज़ ना करके मद्रास को चूज़ कर लेते हैं। तो मद्रास देखने में आया कि IIT Kanpur से बेटर है या टफ है टू गेट थ्रू। अब आ जाते हैं हम लोग IIT खड़गपुर। ये सारे पुराने आईआईटीज़ हैं जो मैं ले रहा हूँ, पुराने आईआईटीज़ का चार्म होता है। IIT खड़गपुर में, अ, 2020 की बात करूँगा तो जनरल 293 पे क-, अ, क्लोज हो गया था, यानी IIT Kanpur से ईजी है यहाँ पे लेना। और गर्ल्स 890 पे, EWS 53 और गर्ल्स 53, OBC 149, girls 565, SC 83, girls 205, ST 50, girls 147 और 2019 का इसके बगल में है। तो खड़गपुर हमने कवर कर लिया बेटा। अब हम लोग देखेंगे IIT रुड़की को। IIT रुड़की में बीटेक का Computer_Science की बात हम लोग कर रहे हैं। 2020 में थोड़ा और इजी हो गया। 422 जनरल रैंक तक के बच्चे को Computer_Science यहाँ मिला था और फीमेल में 1269 तक को। इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन 70, 241 गर्ल्स की बात कर रहा हूँ, पहला मैं जनरल बोलूँगा, सेकंड गर्ल्स बोलूँगा। 2020 की OBC 205, 950, SC 111, 344, ST 66, 202। 2019 का आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। 18, 17, 16, 2000 का आपको देखना हो तो आप हमारे, अ, टेलीग्राम चैनल पे Mishra Sir के नाम पे ढूंढिए, वहाँ पे मैं पीडीएफ या फिर जेपीजी इसका प्रोवाइड करा दूंगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपके वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिखा हुआ है। अब आ जाते हैं IIT BHU। पहले ये BHU, IIT BHU होता था, अब IIT BHU Banaras हो गया है। यहाँ पे थोड़ा और इजी हो गया है। जनरल कैटेगरी 885, गर्ल्स में 1990, EWS 133, गर्ल्स में 590, OBC non creamy layer 380, 1532, SC 290, 799, ST 166, 241 और 19 का आपके स्क्रीन में दिखा है। यानी गर्ल्स यहाँ पे करीब करीब 2000 रैंकिंग तक को आराम से IIT BHU में Computer_Science मिल जाता है। तो इतना टफ नहीं है जितना हम लोगों ने इसको सोचा था। अब आ जाते हैं IIT Hyderabad. IIT Hyderabad काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है। अभी इसका हाल ही में खबर आया था कि इसका placement average salary is better than even IIT Bombay. हालांकि एवरेज सैलरी से IIT Bombay से बेटर होने के बावजूद हम इसको IIT Bombay से बढ़िया नहीं कह सकते। The reason behind, बच्चा कम है यहाँ पे तो एवरेज सैलरी ज़्यादा हो सकता है। IIT Bombay में बच्चा ज़्यादा है तो एवरेज सैलरी इससे भी डाउन हो जाता है। यहाँ पे Computer_Science में जनरल कैटेगरी 584 पे बंद हो गया था, यानी अगर आप देखा जाए तो रुड़की के बाद इसका नंबर आ सकता है, कह सकते हो आप लोग। और गर्ल्स में 1382, EWS 93, 267 गर्ल्स में, OBC 228 गर्ल्स में 1091, SC में 170, 261, ST में 96, 201।
अब आ जाते हैं इसके बाद आ, अगला नंबर लगाता हूं मैं IIT Ropar. IIT Ropar भी अच्छा परफॉर्म कर रहा है, तो IIT Ropar की बात करेंगे। IIT Ropar में जनरल 1943, गर्ल्स का 4066, यानी गर्ल्स की अगर रैंक 4066 है तो उसे Computer_Science मिल सकता है। EWS 322, गर्ल्स में 772, OBC 1010, गर्ल्स में 3023, SC 458, गर्ल्स में 1530, ST 359, गर्ल्स में 549। बाकी 19 का आपके स्क्रीन पे दिख रहा है। अगेन बोलूँगा 13, 18, 17, 16 के लिए आप टेलीग्राम चैनल पे जाइए। IIT धनबाद, ये भी पुराना कॉलेज है, यहाँ पे देख लेते हैं Computer_Science के लिए आपकी रैंक कितनी होनी चाहिए। जनरल कैटेगरी यहाँ पे तो 3029 पे भी आपको Computer_Science मिल रहा है। गर्ल्स में तो 6041, EWS 438, गर्ल्स में 778, OBC 998, गर्ल्स में 2701, SC 616, गर्ल्स में 1145, ST 30, गर्ल्स में 646 और 19 का आपके स्क्रीन पे है। अब आ जाते हैं IIT Guwahati. IIT Guwahati old IIT है और इस ओल्ड इज़ गोल्ड वाला फंडा यहाँ बरकरार है। आप देख सकते हो ना IIT हैदराबाद के आसपास इसकी रैंकिंग है, मतलब इसका जो बच्चों का रुझान कह सकते हो, उनका इंक्लिनेशन। तो Computer_Science जनरल में 588 पे क्लोज हो गया था, गर्ल्स में 1515 पे, और EWS 102 और गर्ल्स में 479, OBC 302, गर्ल्स में 1387, SC 166 और गर्ल्स में 612, ST 95, गर्ल्स में 269। 19 का आपके सामने है। फिर आ जाते हैं IIT तिरुपति, नई IIT है, तो जनरल में 4117 पे Computer_Science क्लोज हुआ, गर्ल्स में 5270, EWS 503 और गर्ल्स में 1183, OBC 1663, गर्ल्स में 3197, SC में 1081, गर्ल्स में 1234, ST में 535, गर्ल्स में 535। तो ये हो गया IIT तिरुपति। हमने बारह ट्वेल्व IITs कवर कर ली हैं। अब हम लोग बात करेंगे IIT गांधीनगर गुजरात की। तो यहाँ पे इसकी भी बच्चों का रुझान इसकी तरफ भी अच्छा है, maybe because of Gujarat, progressive city, progressive state. General 1488 पे क्लोज हो गया, गर्ल्स में 3460, EWS 216, गर्ल्स में 852, OBC 767, गर्ल्स में 13892, SC 528, गर्ल्स में 756, ST 226, गर्ल्स में 703। 2019 में आपके सामने स्क्रीन पे वहाँ से देख सकते हो। अब फोर्टीन्थ IIT के बारे में बात करता हूँ, पटना। ये भी एक अच्छा IIT है, यहाँ भी प्लेसमेंट अच्छा जा रहा है और प्लेसमेंट की भी बात मैं बहुत जल्दी एक वीडियो बनाने वाला हूँ।
इसमें जनरल कैटेगरी 2719, गर्ल्स में 6312, EWS 427, गर्ल्स में 1038, OBC 1108, गर्ल्स में 3037, SC 696 और गर्ल्स में 746, ST 354, 524, गर्ल्स में 862। तो बच्चों इस तरह से हमने इस 14 IITs को ओवरऑल कवर किया है आपके सामने। यहाँ पे आप देख सकते हो Computer_Science लेना कोई बड़ी बात नहीं है, 4000 5000 रैंक भी अगर IIT में आती है तो आपको कहीं ना कहीं मिल जाता है। बट नेचुरली अगर आपको टॉप की IITs चाहिए तो कोशिश करना होगा अपनी रैंक अंडर 500 रखें, अंडर 200 रखें तो बेटर होगा। इसी के साथ साथ इसके पूरे डिटेल मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे दे रहा हूँ और मैं बहुत जल्दी ही आप लोग को प्लेसमेंट रिकॉर्ड लेके आने वाला हूँ। IIT Bombay का प्लेसमेंट कैसा गया, पिछले कुछ सालों से एवरेज क्या है, किस इंडस्ट्री में ज़्यादा गया, IIT Kanpur का क्या है प्लेसमेंट रिकॉर्ड, IIT Delhi का, IIT मद्रास का, IIT Kharagpur, Guwahati and all IITs along with a comparative analysis सारे IITs का क्या होगा। ये वीडियो जल्दी आने वाला है। ये एफर्ट है मेरा, काफ़ी रिसर्च करना पड़ता है, कोशिश करना पड़ता है। आप बस इसको अप्रिशिएट कर सकते हो by liking this channel, you know writing some comment ज़रूर करके बताइए। और अगर आप और कुछ चाहते हैं तो मुझे बताइए, कुछ एरर रह गया हो तो ज़रूर बताइए, ऐसा पॉसिबल हो सकता है, कोशिश तो रहती है एरर फ्री हो, बट कंपाइलिंग में ऐसा कुछ हो सकता है।